पिछले सीजन की तुलना में वर्तमान खरीफ मार्केटिंग सीजन के दौरान basmati धान के थोक mandi bhav में जोरदार गिरावट आने से उत्पादकों की चिंता और परेशानी बढ़ती जा रही है। किसानों को आशंका है कि जब नए धान की भारी आवक होगी तब कीमतों में और भी कमी आ सकती है। चूंकि basmati धान के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP का निर्धारण नहीं होता है और न ही सरकारी एजेंसियां इसकी खरीद करती हैं, इसलिए कीमतों में उतार चढ़ाव दरअसल राइस मिलर्स, व्यापारियों एवं निर्यातकों की मांग पर निर्भर रहता है। एक उत्पादक संगठन के अनुसार 2023 से 24 के खरीफ मार्केटिंग सीजन में क्वालिटी एवं श्रेणी के आधार पर basmati धान का भाव 3500 से 5000 रुपये प्रति क्विंटल के बीच चल रहा, जो चालू मार्केटिंग सीजन में लुढ़क कर 2200 से 2600 रुपये प्रति क्विंटल के बीच रह गया है। साथ ही नए धान की कटाई तैयारी आरंभ हो चुकी है और शीघ्र ही इसकी आवक जोर पकड़ने वाली है। यदि कीमतों में सुधार नहीं आया तो किसानों को भारी घाटा हो सकता है। पंजाब, हरियाणा एवं पश्चिमी उत्तर प्रदेश की मंडियों में किसानों को अपने basmati धान का सही मूल्य हासिल करने के लिए कठिन संघर्ष करना पड़ रहा है। जानकारों का कहना है कि कुछ खास कारणों से राइस मिलर्स एवं निर्यातक अभी ऊंचे दाम पर basmati धान की खरीद करने से हिचक रहे हैं। पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान के निर्यातक सस्ते दाम पर अपने basmati चावल का निर्यात कर रहे हैं, जिससे भारतीय निर्यातकों को भी चावल का ऑफर मूल्य नीचे रखना पड़ रहा है। इसके अलावा ईरान इजरायल विवाद के कारण पश्चिम एशिया में चावल का निर्यात परिदृश्य अनिश्चित हो गया। ईरान स्वयं भारतीय basmati चावल का अग्रणी आयातक देश है। वैसे फिलहाल वहां चावल के आयात पर प्रतिबंध लगा हुआ। यह प्रतिबंध अक्टूबर के अंत तक समाप्त होने की संभावना। भारत सरकार ने basmati चावल के लिए लागू 950 डॉलर प्रति टन के न्यूनतम निर्यात मूल्य मेप को वापस ले लिया। पिछले साल की तुलना में चालू वर्ष के दौरान basmati धान के क्षेत्रफल में बढ़ोतरी हुई है और मौसम भी अनुकूल रहा है, जिससे basmati चावल का उत्पादन बेहतर होने के आसार है। Bureau report, market times TV.